हलो फ्रेंज मोनाली साइज मितला किचन में आपका स्वागत है और आज मैं राखिये स्पेशल डिस लेकर आए हूँ जो कि यह परवल का मिठाए उसके लिए मैंने ले लिया है यह परवल आप परवल लिया है मैंने सभी को छील दिया है और इस तरह से इसता सीर्स निकाल दि चिर्म शीनी है 150 ग्राम स्वावल इन जोडा है अर ये को अरा मिधला है यह किच्टकी और अट रहतरा हैं आप से दस प्रहतर स्वापल्ड घ्र हाए म 설शन प precio आस ज्रीत कार्वर सब्सेशल कeszक्टतर संप्छीए को ङुट कर लिया है है अब मों य८ं differम सेशल आपके प्राइक करेंगे इसमें हम यह दो टीश्बून चीनी डालेंगे जाधा नहीं डालेंगे और यह कड़ा हुआ पिस्ता और काज्यू और यह इलाइंची पाउडर इसको डालके हम हाई फ्लेम पर तीस चाहर लियर इसको चीनी को मेरत होने तक हम इसको पकालें प्रेंज देखें अब मैं आपको यह परवल इसको पील करके बताती है इस तरह से प्रेंज देखें अब हम इसको कट करके अंदर से सारा बीज हम निकाल देंगे प्रेंज देखें इसको हलकी हांतों से हम इसको मारा नाम से करेंगे निकाल टूट जा पाहां कि इसकार से मैंने सारे परवल को पेले से साफ करके रख लिया है अब इसको पानी मैंने उगलने के लिए रख दिया है अब इस सुबल के पानी में परवल को डालेंगे और इसका जो हरा कवार रहता है वह नाम इसके लिए मैं यह चिटकी भर वेकिंग सोडा इसमें डाल देंगे इसको हम 3-4 मिनिट इस पानी में उबाल देंगे अबल चुका है 3-4 मिनिट हो चुकिया और इसको हम फ्लेम को आफ कर गया उच्रेन कर लेंगे अब थंडा होने देंगे तब तक हम चास्नी में तयार कर लेंगे कि इसको अब तक हम चीनी में दालेंगे यह 125 ग्राम चीनी था और इसमें यह फोरासा पानी लालेंगे और इसको बड़ने लेंगे कि दिखे चास्नी में वाल आ चुका है अब हम इसमें यह बोईल पड़ोल ढालके इसको हम कुछ दोच तीन मींद इसको भी है बोईल करेंगे चास्नी में या चुर इसको जब तक ट्रांसपारेंट नहों जाए तब तक पका लेंगे प्रिंज देखिए इसको हम निकाल लेंगे ब्लेड में अब थंडा करके इसको हम स्टॉफिंग कर लेंगे अब हम स्टॉफिंग कर लेंगे इस तरह से अब इसी तरह से स्टॉफिंग कर लेंगे प्रेंट्स तयार है परवल की मिठाए आप इंजोई करें भायों के साथ इस राखी में और उमीद है कि आपको पसंद आई होगी मेरी रेसिपी परवल की मिठाए की तो प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और लाइक करें मेरे वीडियो को थैंक्यूफल वाचिंग